दो बॉल पर दो छक्के और उमर भाई मेच्योर प्लेयर हैं, इस चीज का फायदा जरूर उठाएंगे। वही हुआ, बिल्कुल एक और जबरदस्त छक्का मिड विकेट के ऊपर से छह रन के लिए। देख सकते हैं छोटे बच्चे हैं और बड़ा एंजॉय कर रहे हैं उमर भाई।
टूर्नामेंट के ग्रैंड सेमीफाइनल के लिए ये फाइनल्स डे है और एक टीम जिसने क्वालिफाई किया है फाइनल के लिए वो बिलाल इलेवन सियालकोट की टीम है। अब से कुछ ही देर पहले इस मैच का टॉस हुआ। मैच ऑफिशियल कलीम दोनों टीमों के कप्तानों के साथ मौजूद थे। एलीट प्रॉपर्टीज की टीम ने टॉस जीता है और उन्होंने पहले बॉलिंग करने का फाइनल है। और कौन सी टीम आपको फेवरेट दिखाई दे रही है फाइनल के लिए?
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम उस्मान जान। और ये आ, दोनों टीमें स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, अकबर पोली, छोटा मानी, छोटा उमर हमजा डार, हुरैरा, काशी लेफ्ट टीम।
निभाई है और वो अपनी टीम को आगे लेकर गया है, लेकिन अब मुकाबला बड़ा है, सेमीफाइनल है, गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। हारने वाली टीम टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी, जीतने वाली team F M W M P L season seven का फाइनल खेलेगी। पहली गेंद करने जा रहे हैं, लेफ्ट आर्म बॉलर है।
बेस्ट बॉलिंग अभी तक इस टूर्नामेंट में। पहला बॉल बेहतरीन आगाज, बेहतरीन आगाज। उस्मान जान पट्टा को बिल्कुल डोमिनेट किया। पहला बॉल डाट कर में डिसेबल है लेकिन हौसले बड़े हैं। वन सेकेंड अगला बॉल, ओ बेहतरीन delivery, slow one, change of pace और बिल्कुल पर फिर से चकमा दिया। उस्मान जान पट्टा बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, बीट हुए। ZebiButt फ्रॉम गुजरांवाला, शॉट लेकिन खतरे में है, कैच को ड्रॉप कर दिया या मैच को ड्रॉप कर दिया। इसका फैसला वक्त करेगा। फिलहाल चांस मिलेगा वहां पर ZebiButt को।
तीन गेंदों में सिर्फ तीन रन दिए हैं। सामने है इनके ZebiButt, उठाकर खेलना चाह रहे थे, अपील आउटसाइड एज, विकेट हासिल करने में कामयाब हुए। ZebiButt को पवेलियन वापस जाना होगा।
साकिब लेफ्टी को रोकना किसी भी बल्लेबाज के बस की बात नहीं है, वो नहीं रुक रहे भैया। जो भी आ रहा है उसको चलता कर रहे हैं, वापस पवेलियन भेज रहे हैं, ये डाट कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, सभी बल्लेबाजों को परेशान कर रहे हैं। Big wicket, big wicket. Gabbar go back to pavilion, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है।
खेलना चाह रहे थे ऑन साइड में, कामयाब नहीं हो पाए। इस ओवर की खास बात ये रही है कि ये पेस को वेरी करते रहे हैं, बैट्समैन को ज्यादा पेस नहीं दे रहे वर्क करने के लिए, और सिर्फ तीन रन आए हैं, पांच गेंदों का खेल हुआ है इस ओवर में।
क्या से बेहतर होगा विकेट बचाना। साकिब को मारने जाएंगे तो नुकसानदेह हो सकता है आपके लिए। और इस दफा चार्ज करके रन आएंगे छह। अकबर पोली लाहौर वर्सेस लाहौर। और ये आखिरी बॉल पे सिक्स लगाने में काम किया। पहले ओवर का खेल इख्तिताम पजीर, नौ रन एक विकेट के नुकसान पे। मैच का मजा आएगा। Nasrullah Ranjha from Mandi Bahauddin. Oh what a shot that was.
Welcome to semifinal, welcome to MPL season seven. Nasrullah Ranjha once again Nasrullah Ranjha shot खेले, फील्ड मौजूद, एक रन की देंगे इजाजत। और अच्छा काम करके, अच्छा काम करके बाउंड्री के बाद अच्छा किया, उसके बाद अकबर पोली वंस अगेन करेंगे सामना नसरुल्लाह रांझा। शॉट खेलना चाहते थे, बीच हुए हसन पेंडा बाल के पीछे एक रन आसानी, दूसरे की कॉल, लेकिन इंटरेस्टेड बिल्कुल वहां पर दिखाई नहीं दी। उस्मान जान पट्टा खुद फेस करना चाहते हैं। उस्मान जान पट्टा, Akbar Poli on the driving seat. Let's see के मैच को किस तरफ लेके जाते हैं, कितना टारगेट सेट करने में कामयाब होते हैं। और पीछे विकेटों के आप देख रहे हैं, ये डेंजर मैन है। अगर आप हंड्रेड भी करेंगे तो ये अगर विकेट पर रहे पांच ओवर अगर असल पेंडा खेल जाते हैं तो फिर टारगेट चेस समझे आप, अबिलिटी है। अगला बॉल नसरुल्लाह शॉट खेले, कोशिश भरपूर, goodness me, what a effort यार, excellent young man, excellent fielding, excellent bowling, good comeback, बेहतरीन परफॉर्मेंस।
लेग साइड के एरिया को टारगेट करेंगे। उठा दिया ऑन साइड में, ये बड़ा उम्दा शॉट है, ये गेंद क्लियर कर जाएगी फेंस को और छक्के के साथ इस ओवर का इख्तिताम। दो के बाद पट्टा इलेवन अट्ठाईस एक के नुकसान पर फाइनल में गई है। अब दूसरे सेमीफाइनल का मुकाबला जारी है। अच्छी गेंद, यॉर्कर लेंथ, ऑन साइड पे खेलना चाह रहे थे और दोनों बल्लेबाजों ने जल्दी की और दूसरा रन बनाने में कामयाब हो गए हैं।
नौ बॉल पे नौ run Usman. Oh what a delivery यार, एक्सीलेंट, what a delivery, बिल्कुल वहां पर डोमिनेट करके वापस जाएंगे उस्मान जान पट्टा। और सभी मुकाबलों में ऐसे ही फ्लॉप नजर आए, बहरहाल टीम उनकी जीत रही है।
ये बॉलर डोमिनेट कर रहे थे, हमने देखा ये बड़ा शानदार यॉर्कर है, ये इन स्विंगिंग यॉर्कर और टीम खेलेगी फाइनल। अहमद एक मरतबा फिर शॉर्ट ओवर लेंथ, अब की बार बैट्समैन ने भरपूर डोमिनेट किया और गेंद आसमान से बातें करती हुई बाउंड्री के बाहर आकर गिरी। एक दिलकश छक्का हमजा की जानिब से।
बिल्कुल तैयार अहमद बिस्मिल्लाह, लाहौर वर्सेस गुजरांवाला। स्लोवान और उसका चार करके रन जाएंगे छह। It's number two. Bowling end से दौड़े, अंपायर क्रॉस किया और बेहतरीन बॉल बिल्कुल ब्लॉक हॉल में कोई मौका नहीं है बड़ा शॉट खेलने के लिए। बहरहाल रन आएंगे चार लाख भाई के, किस्मत की देवी मेहरबान। और ये चार रन का होगा इजाफा। शॉट खेले फाइनल की जाना फील्डर, फील्डर भी मौजूद हैं नसरुल्लाह रांझा। एक रन की देंगे इजाजत, रन के बढ़ते फोर्टी एट।
उनका चला रन जुगला। एक दफ़ा फिर से उम्मीदों के होंगे। एक दफ़ा फिर से बेहतरीन चार एक्स्ट्रा कवर जाना रन आएँगे चार। फील्डर की बॉल पहुँच से दूर यूबी ब्रांड सिर्फ़ देख सकते हैं। पहुँचना मुश्किल है। चार रन आ जाएँगे। फिफ्टी बिट पर कंप्लीट कर लिया। ट्वेंटी वन बॉल फिफ्टी कंप्लीट।
ये ज़बरदस्त टाइमिंग ऑफ़ स्टंप के बाहर ख़राब बॉल था और इसको खूबसूरती के साथ टाइम किया।
ये मैच विनिंग स्कोर होगा एटी वन टू और ये अच्छा बॉल नीचा रहा, बल्ला ऊपर से घुमा दिया, पूरे ज़ोर से मारना चाहते थे, लेकिन बीट हुए। ओवर है। सिर्फ़ एक बाउंड्री लगी है, दोबारा दौड़े। और good ball once again very good ball fielder मौजूद, एक रन की देंगे इजाज़त। और एक शानदार ओवर मैच में वापसी करवाते हुए पठान फ्रॉम कराची। और टॉप एज और फील्डर बॉल के पीछे दो रन। पहला रन काफ़ी तेज़ी से लिया था, दो रन आसानी से आएँगे। Good running between the wicket Patha eleven Gujranwala पहले बल्लेबाजी करते हुए चौथे ओवर का मुकाबला। बिल्कुल जो है वो इख्तिताम पजीर हो चुका। 56 रन जो है बना लिए चार ओवर के ताम पर। यंगस्टर वर्सेस यंगस्टर बिल्कुल आमने सामने लाहौर वर्सेस गुजरांवाला। सेमीफाइनल मुकाबला बिल्कुल चलता हुआ पहली बैटिंग आखिरी ओवर। कितने रन आएँगे आखिरी ओवर में देखना पड़ेगा। Here we go पहला बॉल बेहतरीन। बिल्कुल ब्लॉक हॉल में शॉट के लिए कोई चांस नहीं था। एक रन आसानी मिलेगा। आगाज़ अच्छा है। आगाज़ बिल्कुल बेहतरीन वहाँ पर। आ चुके हैं, एक बॉल पे दो रन दे दिए। शॉट! और भरपूर कोशिश, लेकिन रन आएँगे छह। गब्बर बिल्कुल पर खुश हैं, उस्मान जान पट्टा खुश हैं। गुजर। शॉट खेले फाइनल के जाना फील्डर मौजूद, एक रन की देंगे इजाज़त। गुड फील्डिंग अब सामना करेंगे हमजा डार यंगस्टर फ्रॉम गुजरांवाला।
इस इनिंग्स की सामना कर रहे हैं हमजा। सीधा खेले, खूबसूरती के साथ खेले, गेंद ने क्लियर किया फेंस को। बड़ा शानदार छक्का यहाँ पर हमजा की जानिब से।
हमजा डार यंगस्टर ने इस पूरे टूर्नामेंट में, बड़े टूर्नामेंट में, ब्रांड टूर्नामेंट में, टेबल क्रिकेट के नंबर वन टूर्नामेंट में अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस से साबित किया कि वो एक बेहतरीन बैटर हैं। 77 ए बिग टोटल क्योंकि सामने जो बॉलिंग लाइनअप है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आखिरी बॉल है। और इसको सीधे बल्ले से खेले रन जाएँगे अच्छे। बेहतरीन फिनिश करके, बेहतरीन फिनिश करके, कमाल करके हमजा डार एक्सीलेंट बैटिंग
बीस एक्स्ट्रा की मदद से पट्टा इलेवन गुजरांवाला ने सजाए हैं। बॉलिंग की अगर हम बात करें एक एक विकेट आई है साकिब लेफ्टी और अहमद बिस्मिल्लाह के हिस्से में, जबकि वकास के आखिरी ओवर ने गेम का नक्शा ही पलट के रख दिया है। यहाँ पर
86 रन का टारगेट है, 30 बॉल्स हैं, सेमीफाइनल मैच है, बड़ा तगड़ा मुकाबला है। असल जिस तरह की ये शॉट्स लगाते हैं, पेंडा पेंडू से बनाया, मैं यहाँ पे अल्फाज नहीं यूज़ करना चाह रहा था, लेकिन आ, अब ये इनकी सिफत बन चुकी है कि ये किसी भी बॉलर को कहीं से बॉल उठाकर कहीं पे भी छक्का लगा सकते हैं, इसलिए इनको पेंडा कहा जाता है।
इस दफा खेला है स्क्वायर लेग की जानिब, फील्डर ने दाएं जानिब डाइव करके इस गेंद को रोका। दो रन आसानी से मिल जाएंगे।
बड़ी खतरनाक रही है पूरे टूर्नामेंट में, लेकिन हसन पेंडा ज़बरदस्त खेलते हैं, अच्छा बॉल करवाया था इस बार, टाइम ज़रूर किया था, लेकिन एक ही रन मिलेगा और तीन रन आ चुके हैं।
वो चाहे फिर जहीर कालियां हो, कर्नल जाहिद हो। बहुत अच्छी गेंद इस दफा छोटा उमर, और चाहे छोटा उमर हो।
बिल्कुल अच्छी शुरुआत यहाँ पे छोटा उमर की जानिब से तीन बॉल। उमर अपने बॉलिंग के निशान से, और इस बार फुल लेंथ बॉल था, कवर की जानिब खेला, फील्डर मौजूद है वहां पे, उमर लेफ्टी, और गेंद को फील्ड किया, एक ही रन मिलेगा। दाद दे रहे हैं यहाँ पे,
ऊंचा खेला, क्या ये खतरनाक होगा? लकी रहे, थोड़ा सा आगे की रही है गेंद फील्डर से।
बिल्कुल इन, इनका निकनेम
GHA Lahore MPL season 7। बहुत ही अच्छी गेंद यहां पर छोटा उमर की, क्या ये रन आउट होगा? और ये बहुत बड़ी विकेट हासिल कर ली, पेंडे को वापस भेज दिया डायरेक्ट हिट।
बिल्कुल सुस्त रहे थे पेंडा यहाँ पे और डायरेक्ट हिट का इंतजार किया था। बिल्कुल शायकीन, बल्कि जो गुजरांवाला के फैंस हैं उनकी खुशी दीदनी है। राशिद वंस अगेन, और इस बार फाइनल की जानिब खेला, फील्डर मौजूद नहीं है। First boundary, welcome boundary from Waqas Kabutarpura. Rashid lefty अपने बॉलिंग के निशान से आए बॉल की, इस बार फिर से वही शॉट किया है, लेकिन इस बार फील्डर I think पहुंच गए हैं, यहाँ पे एक ही रन मिलेगा।
सामना करेंगे उमर भाई राशि। पहली दो गेंदों पर छह रन दिए, कोशिश ये होगी कि डॉट डिलीवरी करें। उमर भाई ने ये शॉट लगाई और ये गेंद चली गई एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री से बाहर, एक जोरदार छक्का।
बिल्कुल आसिफ बड़े भाई का आपने जैसे जिक्र किया है वही किरदार निभाना स्टार्ट कर दिया यहाँ पे उमर भाई ने। बॉल में मेरे ख्याल से इतना बुरा बॉल नहीं था, लेकिन टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त थी। देखिए आउटसाइड ऑफ स्टंप था और बड़ा
यहां पर इसको अगर तशबीह दी जाए तो एक टीम सियालकोट, एक लाहौर। आ, उमर भाई is on fire, ये दूसरा लगातार छक्का और इस दफा ये गेंद फेंकी है मिड विकेट से बाहर। ओवर बहुत ही जबरदस्त हुआ था, हसन पेंडा रन आउट हो गए थे। उमर भाई आउटसाइड एज, फील्डर वहां पर मौजूद हैं। पहला रन तेजी से लिया, एक ही रन बनेगा।
राशिद अपने बॉलिंग के निशान से अच्छा शॉट इस बार वकास कबूतरपुरा स्क्वायर लेग के ऊपर से खेला है, छह रन। उमर भाई शेखुपुरा दो छक्के, वकास एक छक्का, तीन छक्के इस ओवर में 32 हो चुका है।
मैंने कमेंट्री की मारखोर में भी, यहाँ भी बहुत मजा आया। पहली गेंद, ये है उमर भाई, और इस दफा उमर भाई ने ये गेंद फेंक दी स्टेडियम से बाहर, छह रन।
बिल्कुल पहला बॉल यहाँ पे उमर भाई शेखुपुरा जहाँ से सिलसिला रोका था वहीं से दोबारा स्टार्ट किया की।
ऊँचा खेले, बल्ले भाई बल्ले, आज तो उमर भाई के चर्चे होंगे।
बिल्कुल मच नीडेड बाउंड्री सी बड़ा मैच है। हसन पे दो बॉल पर दो छक्के और उमर भाई मिचोर प्लेयर हैं, इस चीज का फायदा जरूर उठाएँगे। वही हुआ, बिल्कुल एक और जबरदस्त छक्का मिड विकेट के ऊपर से छह रन के लिए। देख सकते हैं छोटे बच्चे हैं और बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। उमर भाई
के होश उड़े हुए हैं, तोते उड़ गए इनके। ओ, ये है उमर भाई, ये चौथा छक्का, इसी का इंतजार था और बार बार तस्करा हुआ कि ये है शेखुपुरा का नौजवान।
बॉल अभी भी बाकी है और उमर भाई चाहेंगे इसी ओवर में मैक्सिमम लिए जाए और इस बार आउट हो सकते हैं। फील्डर मौजूद, कोई गलती नहीं की राशि लेफ्टी ने, लेकिन यहाँ पे जाना होगा उमर भाई शेखुपुरा को। अच्छी बल्लेबाजी और लेकिन बॉलर ने अपनी जान छुड़वाई है ये विकेट लेकर, क्योंकि चार छक्के लग चुके थे।
मेरा ख्याल है कि उमर भाई ने जितना आज और ये रन्स बनने का सिलसिला थम नहीं पा रहा। इस दफा ये फाइनल के ऊपर से शानदार छक्का।
बिल्कुल उमर भाई शेखुपुरा के आउट होने के बाद 64 दो खिलाड़ियों के नुकसान पर। उमर भाई ने 10 बॉल खेले हैं, अड़तीस रन बनाए हैं। वकास एंड अमीन दोनों विकेट पर मौजूद हैं और मैच अभी भी बाकी है। 22 रन मजीद चाहिए, 12 बॉल्स 12 बॉल्स हैं। Right arm fast bowler Muazzam ball की फुल टॉस बॉल उठा के खेला है वकास कबूतरपुरा। बिल्कुल अब ये सिलसिला रुकने वाला नजर नहीं आ रहा। उमर भाई के बाद अमीन, उसके बाद वकास, सत्तर हो चुका है, सिर्फ 16 रन बाकी हैं और लग नहीं रहा था इतनी अच्छी बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ इस तरह रन चेज होंगे। उलट हुआ है। उमर भाई शेखुपुरा ने लाइन और लेंथ दोनों बुला दी हैं। और इस बार एक और अच्छा शॉट, फील्डर मौजूद, ट्राई जरूर की थी लेकिन चार रन मिलेंगे। ये ये जो जोश खरोश है ना, असल एमपीएल का मकसद ही यही है। एफएमडब्ल्यू फरहाद मैंस वेयर अपने बॉलिंग के निशान से तीसरा बॉल कराएँगे अपने ओवर का, फुल टॉस और यहाँ पे ग्राउंड शॉट है, फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा।
मैच को फिनिश करेंगे।
मुअज्जम एक बार फिर से इस बार शॉट क्या है, फील्डर मौजूद हैं और चार रन मिलेंगे। बिल्कुल दिल छोड़ चुके हैं फील्डर्स भी यहाँ पे। एफर्ट को अच्छी नज़र नहीं है, सिर्फ चार रन मजीद बल्कि तीन रन मजीद चाहिए। या फिर बैटिंग का पूरी प्लानिंग नजर आई है, गेम प्लान बड़ा ज़बरदस्त है। ये देखें फंबल हुआ है यहाँ पे, एक ही रन मिलेगा और दूसरे रन के लिए भी वकास आना चाह रहे थे लेकिन मना किया। अब सिर्फ दो रन मजीद चाहिए के निशान से, दो रन मजीद चाहिए। और इस बार अच्छा बॉल और इसके साथ ही ओवर मुकम्मल। 84, चार ओवर के पर दो खिलाड़ियों को नुकसान आउट किया था छोटा उमर ने। इस बार कट शॉट किया है, फील्डर मौजूद नहीं है, बिल्कुल मैच यहाँ पे विन कर लिया इलीट प्रॉपर्टीज की टीम ने। एक बड़ा मार्का अपने नाम किया है और फाइनल के लिए क्वालिफाई किया कर लिया है। बिल्कुल सजदा रेज।
यहाँ यहाँ पर खुशियाँ मनाते हुए तमाम खिलाड़ी, शायकीन क्रिकेट भी मैदान में उतर चुके हैं और सब लोग ये चाह रहे हैं कि अपने खिलाड़ियों को दाद दें। वकास कबूतरपुरा और शफीक पठान को गोद में उठाने की कोशिश की, लगता है वो भारी बहुत ज़्यादा हैं, उनको उठा नहीं पाए। ये दस गेंदों पर और बाकी का काम तमाम किया वकास कबूतरपुरा और अमीन लेफ्टी ने। छोटा उमर ज़बरदस्त ओवर किया था।